तकार तूस्तो बहुत-वहुत सुवागत है आपका हमारे शेहनाद में दोस्तो इस पिडिएयो में बात करेंगे मित्चुनासी के दैनिक रासी फल के बारे में कि मित्फुनासी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 19 सिकतंबर सरी भार का दिन मित्धुंडासी के व्यापार व्यवसाय करियर लवलाइफ फुर्ण के सुवाष्ट के बारे में आपको बताएंगे तथा आज एक के दिन कौन से शित्र में कारे करने से आप लोगों को ज़्यादा सफलता आपके मान, सम्मान, जिसकरती में वड़ोतरी हो सकेंगी आप अपने दैनिक दिंचरिया में किस प्रकार से प्रिवर्तन कर सकते हैं और किस प्रकार से आपके जीबन में खुसों की वारिष होने वाली हैं आपको किस प्रकार से सुनवरे अवसरों की प्राप्ती भी होने वाली हैं मातलक्स में को परसन्न करने के लिए कौन से मंत्रों का उचारण करना आपके लिए बहतर हो सकता है। इस परकार से मातलक्स में आपके जीबन के सारे दुख तकलिफें, समस्चाएं, संगड़ें और आर्थिक तंग्यों को तूर करने में आप लोगों के सहता कर सकती हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विष्टार से वीडियो को आखरी तक देखेगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करगे चैनल को सब्सक्राइब अवस्चे कर लें ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मिल सकें। और आप आने वाले दुनों को और भी ज़्यादा बहतर बना सकें। तो मित्रों मित्वनासी वाले जातकों को बताना चाहेंगे। ये आज के दिन आप अपने विद्याट्तों को भी पढ़ाई में मल लग सकता है। आज आप अपने रुके हुए अटके कारे को पूरा कर सकते हैं। आज के दिन आपको अलप प्रियासों से ही अपने काम काजों को पूरा करने के मुख्य प्राप्तों होंगे। करियर और वैपार वेवसाइम हैं आपको अनुकूल प्रिणामों की प्राप्ती होंगी। बसरते आज आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें। जोकि आपको कोई भावनात्म ग्रूप से वेवकूप बना सकता है। आज के दिन आप अपने खर्चों पर कंट्रोल रखने की अवस्य कोश्च करें। कारी शेतर के विस्तार के लिए आप नई योजनाव पर विचार कर सकते हैं। मार्केटिंग समंदी कारी पर भी अधिक ध्यान देने की जुरूत रह सकती हैं। आप किसी बड़े अधिकारी या किसी राजनितिक किसे आपकी मुलकात फायदेवन्द सावित होंगी। नौकरी पेशा वाले लोगों का दिंचरिया कौफी वैस्त रह सकता है। वहें पत्ती और पत्तनी के वीज आपसी तालवेल काफी अच्छे होंगे। विद्यार्तों को भी परत्योगी परिक्षा का फ्रिनाम प्राप्त हो सकता है। आपको आज के दिन किसी रिष्टेदार या किसी मित्र के द्वारा कोई महत्पुन सूचना मिल सकती है। जो आपके लिए लापदायक सावित होगा। आधिके दिन आर्थिक रूप से आपका समय काफी अच्छे होंगे। कारुबार में आपको और अधिक महनत करने की और परिसरम करने की अवस्यकता रह सकती है। कारी विष्तार समंदी योजनाएं कारी रूप से परनित हो सकता है। आपको अपनी योजनाव पर पुना विचार करने होंगे। नोकरी में भी हलकी फुलकी प्रेसानियां आ सकती है। प्रन्तु बुद्धी मता और विवेक से आप अपने सभी प्रिसानियों का हल सांति पुन्धंग से निकाल सकेंगे। परिवार में किसी बात को लेकर मदभेद या गलत फेमिया हो सकते हैं। प्रेम परसंगों में भी आपको थोड़ा से अपवय का सामना करना पढ़ सकता है। प्रन्तु आज के दिन भाग्योनती के लिए सुभवसर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। जो काम आपके पिछले आप चक्चम होंगे। आज कुछ विरोधी आप लोगों पर हावी होने की कोशस कर सकते हैं। प्रन्तु आप अपने बुद्धी विवेक और अपने काम काजों के वदोलत उनको वीचे छोड़ते वी आगे बढ़ सकते हैं। मत्रों आज के दिन आपको बताना चाहेंगे कि आप दिन मिश्रित प्रणाम प्रदान कर सकते हैं। वैवसाईक और आर्थिक प्रगति के लिए एवं सम्मान को पाने के लिए अवदी अनुकूल रह सकते हैं। आप धार्मिक बनेंगे और संगर्ष करने के बाद विजेई होंगे। आपके धार्मिक विचार वाले होने के कारण आप अपने भावों और विचारों के समन्द में हाला कि आपको आज के दिन सावधान रहने की आवस्त कता रह सकते हैं। आपको वरिष्ट नागरी को को भी किसी प्रकार के कोई भावनात्मक भागिदारों और लंबी दूरी की यात्राओं को करने से बचने का प्रियास जरूर करने होंगे। आपके मिन में जागरित हो सकती हैं। आपके जीवन में आपको खुश्यों की प्राप्ती होंगी। यदि आप जीवन साथी की खोज कर रहे हैं तो आपको समय अच्छा रह सकता है। आपको अच्छे जीवन साथी की प्राप्ती हो सकती हैं। आपको अपने लक्षों और महात्म कान चाओं की प्राप्ती के लिए प्राप्ती सील रहने की जरूरत रह सकती हैं। वरिष्टों और प्रभावसाली व्यक्तियों से रह लेकर कारी करने होंगे। आपको अपने प्रिशन का समय उप्योग करने होंगे। जदे अत्ति आवज सक नहीं हैं तो आप चीजों से छेड़चार न करें। आपको अपने खान पान का ध्यान रखना सुब हो सकता है। किन्तु संतान या उसके सिख्चा को लेकर थोड़ी से चिंताएं हो सकते हैं। प्रेम समंदों के लिए आपको सुखद वात्तवरन रहेगा। आपको स्वास्ट भी अच्छा रह सकता है। मित्रों मित्तु नासी वाले जात्कों को बताना चाहेंगे कि आज के दिन आप कुछ लोग आपके अलोचना या निंदा कर सकते हैं। ऐसी नकरात्मक परिविर्तियों से भी लोगों को दूरी बनाय रखने की जुरत रह सकती हैं। आज के दिन आपका अर्थिक पग पहले से कफी अच्छा और कफी सुद्र रह सकता है। इसमें परिवार के लोगों को हर सोटी मोटी जुरतियों पर भी दिहान देने की जुरत रह सकते हैं। आज के दिन आपको विशेश रूप से अगर आप कोई भवन निर्वान समंदित कारे को पूरा करना चाते हैं तो उनके पूरा होने का योग बन रहा है। साथ ही आपको किसी प्रोपर्टी को खरदने की योजना बना सकते हैं। आपको वेग्यानिक दिर्शीकोन तथा उन्नत सोज आपके घर तथा आपके वेवानित दुनों वेवसाय में भी समझज़स्च की कमें देखी दा सकते हैं। आज के दिन दूसरों के मामलों में हस्तक्चेप करने की कोशिस न करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको कई मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए बैतर होगा आप अपने जीवन में जो भी दुख तकलिफ हैं समस्चाएं हैं उनको आप दूर करने की कोशिस करें। दूसरों के मामलों में हस्तक्चेप न करें। मतरों आज के दिन बिना पड़े किसी भी दस्तावेज या किसी कागज पर आप अस्ताक्षिर कभी न करें। साथ ही आप अपने कुरूद और गुशे पर भी अंकुस लगाने की अवस्य कोशस करें। वैपार में आपको बहुत तदिग और परिस्रम करने की जुरत रह सकते हैं। कोई रिन लेने की यूजना है, तो आप जरूर ले सकते हैं। आप अपने रिन को आसानी से चुका सकोगे। आज के दिन किसी से भी बात चीत करते समयं आपको अपने कामकाजो पर ध्यान देने की जुरत रहेंगी। करात्मक्ता आप न करें आप अपने जीवन को बहत्रिन बनाने की कुछस करें आपका दिन बहत्र बनें इसके लिए कमेंट वॉक्स में जै माता दिया वस्ते लिखें आपका दिन सबहों मंगलकारी हो जै माविंदु वासनी